कोहिनूर एक ऐसा नायाब हीरा जिसको पाने के जद्दोजहद में बड़ी बड़ी सल्तनतों ने रक्त की नदियां बहा दी, और इसी कोहिनूर नायाब हीरे का हमारे पुरी स्थित Jaganathmandir के साथ बहुत ही गहरा रिश्ता है, जो कि ये बतलाता है कि Jaganathmandir ही इस कोहिनूर हीरे का असली हकदार है। आइए इसके बारे में जानते हैं। शुरुआत होती है 1812 में। अफगानिस्तान के एक प्रदेश के राजा शाह सुजा कश्मीर के शेरगढ़ में कैद थे। शाह सुजा का जो राइवल था वज़ीर फ़तेह खान चाहता था कश्मीर में हमला करके वहाँ लूट मचा करके शाह सुजा को कत्ल कर दिया जाए, क्योंकि अगर शाह सुजा जिंदा रहा तो कभी भी वज़ीर फ़तेह खान अफगानिस्तान के तख्त में नहीं बैठ पाएगा। पर वो ये भी जानता था कि अगर कश्मीर में हमला करना है और फतेह हासिल करनी है तो Mahrajaranjitsingh के बिना वो संभव नहीं है। Mahrajaranjitsingh अ लेजेंडरी वॉरियर, शायद ही इतिहास के पन्नों में ऐसा लेजेंडरी वॉरियर कभी पैदा हुआ होगा। वज़ीर फ़तेह खान ने अपने एजेंट के द्वारा Mahrajaranjitsingh के पास खबर भेजी और कहा कि अगर आप कश्मीर में हमला करने के लिए हमारी मदद करेंगे तो लूट का आधा हिस्सा आपका और सालाना 9 लाख रुपए जागीर दी जाएगी। इसी वक्त शाह सुजा जो कैद था उसकी पत्नी वफा बेगम और उनके बेटों ने Mahrajaranjitsingh के पास खबर भिजवाई कि अगर आप शाह सुजा को सही सलामत वापस हमें सौंप देते हैं तो हम आपको देंगे एक ऐसा नायाब चीज़ जो कि इस पूरे दुनिया के दौलत के बराबर है, कोहिनूर हीरा। बस Mahrajaranjitsingh को ठन पड़ी, कैसे भी वो कोहिनूर हीरा उन्हें लेना ही था। पर यहाँ पे वज़ीर फ़तेह खान को कोई उत्तर ना मिलने पर वज़ीर फ़तेह खान कश्मीर के लिए रवाना हो गया था। Mahrajaranjitsingh ने पहले ही कश्मीर के पूर्वी हिस्से को कब्जा में रख लिया था। जब वज़ीर फ़तेह खान पहुंचा कश्मीर के दरवाजे तो देखा कि Mahrajaranjitsingh की सेना वहां खड़ी है। Mahrajaranjitsingh ने खबर भिजवाया और कहा वज़ीर फ़तेह खान को, आप मेरी टेरिटरी में क्या कर रहे हैं, आप यहाँ से वापस लौटें। वज़ीर फ़तेह खान ने एक चिट्ठी भेजकर कहा Mahrajaranjitsingh से कि वो एक पर्सनल मीटिंग चाहते हैं। Mahrajaranjitsingh राज़ी हो गए। वज़ीर फ़तेह खान अपने 18 भाइयों के साथ अस्त्र शस्त्र लेकर के उनके किले में पहुंचा और वो ये डिसाइड कर चुका था कि अगर Mahrajaranjitsingh राज़ी ना हुए कश्मीर पे हमला करने के लिए तो उसकी वहीं पे मौत कर दी जाएगी।
और Mahrajaranjitsingh ने कुछ अलग ही सोच करके वज़ीर फ़तेह खान के साथ हाथ मिला लिया। याद रहे, उन्होंने लेकिन वादा कर लिया था शाह शुजा की पत्नी वफा बेगम को कि वो उन्हें वापस सही सलामत लेके आएंगे। होना क्या था, Mahrajaranjitsingh ने अपने कमांडर दीवान मोखम चंद को डायरेक्शन दिया कि कश्मीर पर हमला किया जाए, शेरगढ़ खास करके। इसके पहले कि वज़ीर फ़तेह खान अपनी फ़ौज लेके पहुंचता, दीवान मुखम चंद जानता था कि अगर वो पहले पहुंच गए तो ये शाह शुजा को मार देंगे। वो पहले ही शेर शाह शेरगढ़ में पहुंचकर शाह शुजा को अपनी हिरासत में लेता है। वज़ीर फ़तेह खान जब वहाँ पहुँचता है, उसके सैनिक लूट मचाने में व्यस्त थे और तभी दीवान मुखम चंद शाह शुजा को अपनी गिरफ्त में सेफली लेकर के रवाना देता है। वज़ीर फ़तेह खान वहाँ पे दीवान मुखम चंद को कहता है कि मुझे शाह शुजा चाहिए, पर चूंकि Mahrajaranjitsingh ने कह दिया था कि दीवान मुखम चंद को शाह शुजा हमें सही सलामत वापस लाना है, वो उन्हें सही सलामत वापस ले गए। शाह शुजा की बहुत जोर शोर से स्वागत किया गया और वायदे के मुताबिक Mahrajaranjitsingh ने वफा बेगम को बुला करके उन्हें सौंप दिया और अगले दिन उन्हें मैसेज भेजा कि मैंने अपना वादा पूरा किया, अब आप अपना वादा पूरा करें, कोहिनूर मुझे दे दें। होना क्या था, शाह शुजा और वफा बेगम ने हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने कहा कि वो हीरा उनके पास है ही नहीं, कांदाहार के कोई काबुली वाला के पास पड़ा हुआ है। Mahrajaranjitsingh जानते थे कि ये एक बहुत बड़ा झूठ है। उन्होंने अपने सेना को कहा कि जिस हवेली में वो रह रहे हैं उन्हें पूरा घेर लिया जाए और ये भी कह दिया कि राशन, चावल, दाल, पानी सब बंद कर दिया जाए। वफा बेगम और शाह शुजा जान गए थे कि Mahrajaranjitsingh से सकना बहुत ही मुश्किल है और नामुमकिन भी। उन्होंने Mahrajaranjitsingh को दावत दी, आइए और अपना कोहिनूर कबूल करिए। 600 घोड़ों के साथ Mahrajaranjitsingh पहुंचे। कोहिनूर हाथ में लिया और अपने शागिर्द भवानी दास से पूछा, क्या ये वही कोहिनूर है? भवानी दास ने कहा हाँ, और बिना अलविदा किए चल पड़े। कहा जाता है उसके बाद देश के जितने भी विशेषज्ञ थे जेवरातों के, उन्हें बुलाया गया और कहा गया कि बताइए इसकी कीमत क्या है। सभी विशेषज्ञों ने कहा कि आज तक की जितनी भी दौलतें मौजूद है ये उससे बढ़कर है। फिर आता है 1839, वो दिन जब मौत के दरवाजे पे रंजीत सिंह का बुलावा। तीन तीन बार स्ट्रोक हो जाने के कारण उनकी बोलने की क्षमता जा चुकी थी। वो जान गए थे कि उनकी मौत बहुत करीब है। वो जितने भी अस्त्र शस्त्र थे अपने सेना में बांटने लग गए, जितने हीरे जेवरात थे सब जगह बिखेरने लग गए अपने प्रजाओं में। फिर आई कोहिनूर की बारी। उनका वो नायाब जो कि वो सिर्फ उस समय पहनते थे जब जब कोई बड़ा सेलिब्रेशन होता था, वो आर्म्स में पहनते थे अपने, और लोगों को दिखाते थे कि उनके पास कोहिनूर है। उनकी बहुत रानियां थी, पर किसी को उन्होंने कोहिनूर नहीं दिया। वो उनके दिल के इतने करीब था। पर एक रात जब वो मौत के एकदम करीब पहुंच चुके थे, उन्होंने कहा कि ये मेरी दिली ख्वाहिश है, ये कोहिनूर हीरा Jaganathmandir को सौंप दिया जाए। ये सुनते ही पूरे महल, पूरे प्रजा में खलबली मच गई। दरबार के जितने भी मंत्री थे उन्होंने खड़क सिंह, जो कि Mahrajaranjitsingh के बेटे थे, उनको कहा कि कोहिनूर एक ऐसा नायाब हीरा है कि सारी दुनिया की दौलतें एक बराबर, कोहिनूर एक बराबर, पर Mahrajaranjitsingh चाहते हैं कि इसे Jaganathmandir को सौंप दिया जाए, पर यह बहुत बड़ी भूल होगी। तभी खड़क सिंह ने वो कोहिनूर हीरा अपने गिरफ्त में ले लिया और कहा, कोहिनूर हीरा कोई Mahrajaranjitsingh की निजी संपत्ति नहीं, बल्कि ये एक राज्य संपत्ति है, इसे किसी को नहीं दिया जाएगा। इसकी कहानी आगे Mahrajaranjitsingh के मौत के बाद कोहिनूर को लेकर किस तरफ बढ़ी, इसको मैं अगले वीडियो में बताऊंगा कि बाद में कोहिनूर हीरो का क्या हुआ, कैसे वो ब्रिटिश के हाथ में गई, और ये सारे तथ्यों का एक प्रीक्वल होगा कि कोहिनूर की शुरुआत कैसे हुई। आइए मिलते हैं अगले वीडियो में, जो कि कोहिनूर का ही सीरीज़ रहेगा। धन्यवाद।